नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको लेकर आया हूं Rajasthan के गौरव सभी दुर्गों के सिरमौर, जिसे सभी किलों का तीर्थ स्थल भी कहा जाता है। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Rajasthan के मेवाड़ क्षेत्र की आन बान और शान, शक्ति, गौरव, त्याग और बलिदान की मिसाल Chittorgarh किले की।
आज मैं आपको इस किले की पूरी जानकारी डिटेल में दूंगा और एक्सप्लोर करूंगा एक एक जगह को पूरी उसकी हिस्ट्री के साथ में, तो बने रहिए मेरे साथ।
मैं पहुंच गया चित्तौड़ किले के फर्स्ट गेट पाडल पोल पर बने मेवाड़ के वीर योद्धा बाघ सिंह जी के स्मारक के पास, जो 1535 में महाराणा सांगा के पुत्र विक्रमादित्य के शासनकाल में गुजरात के सुल्तान Bahadur Shah द्वारा इस किले पर आक्रमण के दौरान बड़ी बहादुरी से लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे। फ्रेंड्स, माना जाता है कि यहाँ सबसे पहले इस किले का निर्माण महाभारत के भीम ने करवाया था और कुछ लोग कहते हैं कि मौर्य वंश के चित्रांग मौर्य ने इसे बनवाया था। पहले इस किले को चित्रकोट फिर चित्रकूट कहा जाने लगा और उसके बाद Chittorgarh नाम पड़ा। इसे मेसा नाम की एक पहाड़ी पर बनाया गया है और एरियल व्यू से देखा जाए तो इस किले का आकार ऊपर से एक वेल मछली की तरह दिखाई देता है, जो Asia का सबसे बड़ा लिविंग fort है। फ्रेंड्स, इस किले के अंदर सात बड़े एंट्री गेट हैं, जिनका रास्ता दूर से देखने पर सांप की तरह दिखाई देता है। ये गेट किले में हमेशा सुरक्षा की दृष्टि से बनाए जाते थे और रहने के लिए इस किले के अंदर महल भी थे, जो सुरक्षा की दृष्टि से भी बहुत मजबूत थे। इस किले को भेदना बहुत मुश्किल था। जब भी युद्ध की स्थिति पैदा होती थी तो इस किले के दरवाजे सब तरफ से बंद कर दिए जाते थे और जनता को किले के अंदर सुरक्षित रख दिया जाता था।
फ्रेंड्स, पंद्रह में Akbar ने इस किले पे युद्ध किया था। उस समय उदय सिंह जी यहाँ पर शासन करते थे। पहले तो क्या होता था कि जो राजा होते थे वो जितने भी राजा हुए वो युद्ध में लड़कर शहीद हो गए, लेकिन इस बार मेवाड़ वालों ने स्ट्रेटेजी थोड़ी चेंज करी तो अपने मेन राजा को उन्होंने उदयपुर भेज दिया था। और ये किला उदय सिंह जी ने मेड़ता के जयमल जी को संभला के गए थे वो की रक्षा करने के लिए। फिर Akbar आया तो Akbar ने यहाँ पे घेराबंदी करी। तो फिर घेराबंदी करने के बाद में फ्रेंड्स वो काफ़ी दिनों तक वो रहा, मगर वो कुछ कर नहीं पाया। तो उसने उसको समझाना, प्रलोभन दिए, लालच दिए कि हम आपको मेड़ता का किला दे देते हैं, आप ये किला छोड़ दो। वो नहीं माने। उन्होंने कहा कि भैया ये किला तो नहीं दूंगा मैं, क्योंकि उदय सिंह जी मेरे को संभला के गए। तो फिर उन वो क्या करता था, Akbar दिन में तोपे दागता था तो रात को जयमल जी उस दीवारों को रिपेयर कर देते थे। तो इसी प्रकार एक दिन क्या हुआ कि वो ऐसी रात को रिपेयर करा रहे थे तो Akbar ने अपनी संग्राम नाम की बंदूक से निशाना लगाया और वो गलती से आगे जयमल जी की टांग में लगा। वो इतने घायल हो गए और फिर उसने अगले दिन युद्ध की घोषणा कर दी। युद्ध में जयमल जी इतने पराक्रमी थे कि अभी जो आपने कल्लाजी राठौड़ की छतरी देखी, कल्लाजी राठौड़ भी योद्धा थे यहाँ के मेवाड़ के, उनके कंधे पे बैठ के जयमल जी ने युद्ध किया और वीर गति को प्राप्त हुए। इस तरह से उन्होंने मेवाड़ के लिए काफ़ी बलिदान दिया। तो काफ़ी पूजनीय है ये स्मारक जो भी बने हुए हैं।
फ्रेंड्स, ये समाधि वीर फत्ता जी की है। फत्ता जी मेवाड़ रियासत के अंदर आने वाले आमेर ठिकाने के सामंत थे। जब 1568 में Akbar के चित्तौड़ आक्रमण के दौरान महाराणा उदय सिंह जी ने जयमल जी के साथ इन्हें भी किले की रक्षा का भार सौंपा था, तब जयमल जी के मारे जाने पर इन्होंने ही सेना को लीड किया था और युद्ध में लड़ते हुए मारे गए थे। Akbar इन दोनों वीरों जयमल और फत्ता जी के शौर्य से इतना प्रभावित हुआ कि उसने आगरे के अपने किले के गेट पर इन दोनों वीरों का स्टैचू बनवा दिया था, जिसे बाद में औरंगजेब ने हटवा दिया। फ्रेंड्स, बीकानेर के राजा राय सिंह जी ने भी जूनागढ़ के किले के द्वार पर जयमल और फत्ता जी की हाथी पर विराजमान बड़ी मूर्ति लगवाई है, जो आज भी वहां सुशोभित है। बीकानेर के जूनागढ़ किले की वीडियो आपको मेरे ही चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। फोर्टी रुपीज की इसकी टिकट है पर पर्सन और विदेशियों के लिए लगभग दो सौ रुपये है। स्टूडेंट्स आईडी दिखा के भी आप यहाँ कुछ कंसेशन पा सकते हैं ऐसे करके। तो वो वो टिकट विंडो यहाँ से टिकट लेते हैं और फिर आगे, और इसी के वहाँ पे आपको पार्किंग का भी टिकट मिल जाता है। बाइक्स के लिए बीस रुपये है और कारों के लिए तीस से पचास रुपये टिकट चार्ज करते हैं। मेरे साथ आए हैं मेरे मित्र मातृदेव शर्मा जी, जो पानीपत हरियाणा से बिलोंग करते हैं। नमस्कार करते हैं। ये ये बीच बीच में शूट भी करेंगे तो मेरा सहयोग देने के लिए आए हैं। फ्रेंड्स, मैं आ गया हूँ फर्स्ट पॉइंट कुंभा महल में, जिसके मेन एंट्रेंस को त्रिपोलिया गेट कहा जाता है। लेकिन मैं जा रहा हूँ साइड के इस गेट से। इसके अंदर प्रवेश करते ही यहाँ राजा अपने सात घोड़ों को बांधते थे, जिसके ठीक सामने वाले रूम में घोड़ों के चारे को स्टोर किया जाता था। और सामने की ओर ऊपर आप खिड़कियां देख पा रहे हैं, उसे सूरज गोखड़ा कहते हैं, जहाँ सूर्य देव की एक बिग मूर्ति लगी हुई थी, जो अभी उदयपुर के सिटी पैलेस में रखी गई है। क्योंकि सभी शासक सूर्यवंशी थे, इसलिए सूर्य देव के दर्शन करने के बाद ही वो अपने दिन की शुरुआत करते थे। सामने ऊपर बनी इस छतरी वाली जगह पर संगीत वादक बैठा करते थे, जो किसी भी पूजा प्रोग्राम या राजा के महल में प्रवेश के समय मधुर संगीत बजाया करते थे। इसी महल के नीचे अलग अलग जगह पर सुरंगें बनी हुई है, जिसमें से ये रास्ता महल की रानियों के लिए था, जो अंदर से डेढ़ किलोमीटर दूर गोमुख कुंड की ओर निकलता है। रानी पद्मावती भी इसी सुरंग से होकर यहाँ इस दीवार से निकलकर नीचे कुंड में स्नान करके फिर अपने जनाना महल की ओर चली जाती थी। जब Alauddin Khilji ने तेरह सौ तीन में किले पे हमला किया था, तो इसी सुरंग में एकल रूप से रानी पद्मावती ने जौहर किया था। फ्रेंड्स, महाराणा सांगा के भाई पृथ्वीराज जी के दासी पुत्र बनवीर को जब 1534 के मुगल हमले के बाद मेवाड़ राज्य के शासन की जिम्मेदारी कुछ समय के लिए दी गई थी, तो उसके मन में हमेशा के लिए मेवाड़ का राजा बनने का लालच आ गया। लेकिन उसके इस सपने को पूरा करने के बीच कांटा बन रहे थे महाराणा सांगा के दो पुत्र विक्रमादित्य और उदय सिंह जी, जो उस समय कम उम्र के थे। मनवीर ने मेवाड़ के कुछ मंत्रियों को अपने साथ मिलाकर विक्रमादित्य की हत्या इसी महल में की थी और फिर वह उदय सिंह जी को मारने उस बिल्डिंग की ओर निकल पड़ा। लेकिन उदय सिंह जी की दाई माँ पन्ना दाई जी ने अपने पुत्र चंदन को उदय सिंह जी के कपड़े पहनाकर उदय सिंह जी के कक्ष में लेटा दिया। यही वो जगह है जहां बनवीर ने उदय सिंह जी समझकर पन्ना दाई के बेटे चंदन को मारा था। ये जो गुप्त रास्ता आप देख रहे हैं, यहाँ से पन्ना दाई ने उदय सिंह जी को चित्तौड़ के किले से बाहर निकाला, जिन्होंने आगे चलकर उदयपुर की स्थापना की। उदय सिंह जी के कक्ष के ठीक पास ये महल मीराबाई का था, जिसे मीरा महल कहते थे। महाराणा सांगा के बड़े बेटे भोजराज जी के साथ इनकी शादी हुई थी।
लेकिन शादी के चार सालों के अंदर मीराबाई के हस्बैंड भोजराज जी की डेथ हो गई। फ्रेंड्स, उस समय सती प्रथा का चलन था, जिसके अंतर्गत वाइफ अपने हस्बैंड के साथ चिता में जलकर जीवन लीला समाप्त कर लेती थी। लेकिन मीराबाई बचपन से ही कृष्ण भगवान की बहुत बड़ी भक्त थी, इसलिए पति के मर जाने के बाद भी महाराणा सांगा ने उन्हें भोजराज के साथ सती नहीं होने दिया। तब वह कुंभा महल के परिसर में ही बने इस मंदिर में पूरा दिन भक्ति में लीन रहती थी। इस मंदिर के सामने मीराबाई के गुरु रविदास जी के चरण पादुका चिन्ह बने हुए हैं। फ्रेंड्स, जब मीराबाई के हस्बैंड भोजराज जी की डेथ हुई थी, तब भोजराज के छोटे भाई राणा रतन सिंह जी द्वितीय मेवाड़ के राजा बने। उन्हें मीराबाई की कृष्ण के प्रति परम भक्ति और मंदिर में घंटों समय बिताना पसंद नहीं था, इसलिए उन्होंने मीराबाई को एक बार विष का प्याला भरकर भेजा और सांप से कटवाने की कोशिश की। लेकिन कहते हैं कि कृष्ण भगवान की कृपा से वह विष का प्याला अमृत में कन्वर्ट हो गया और सांप फूलों की माला में। कहते हैं मीरा जी आखिरी समय में अपने द्वारिका में थी, वो यहाँ से द्वारिका चली गई। जब तक मीरा जी यहाँ पे थी, इस किले के अंदर थी, तब तक इस किले का बाल भी बांका नहीं हुआ था। लेकिन जब वो निकली यहाँ से, उसके बाद में इस किले का विनाश शुरू हो गया था। फ्रेंड्स, वो अंत समय में पहले वो यहाँ से मथुरा गई थी, मथुरा से वो द्वारिका चली गई और कहते हैं उनको बुलाने का काफ़ी प्रयास किया था, लेकिन वो नहीं आई। और कहते हैं कि जो कृष्ण जी की मूर्ति थी द्वारिका में, उसके साथ वो विलीन हो गई समुद्र के अंदर। उनका कोई समाधि नहीं है, ना उनकी कोई जगह है ऐसी। मीरा मंदिर के अंदर भगवान श्री कृष्ण, राधा, बलराम जी की मूर्ति स्थापित है। हल्दीघाटी युद्ध के बाद जब मान सिंह वापस आमेर जा रहे थे, तब उन्होंने इस मीरा मंदिर में रखी भगवान श्री कृष्ण जी की मूर्ति अपने साथ ले ली और अपने साथ आमेर के किले ले गए, जहां उन्होंने उसे जगत शिरोमणि मंदिर के अंदर स्थापित करवा दिया। फ्रेंड्स, ये जगह कुंभा महल का दीवाने आम हुआ करता था, जहां किले की कल्चरल एक्टिविटीज और राजा की पब्लिक के साथ इंटरेक्शन मीटिंग्स हुआ करती थी। आजकल यहाँ डेली शाम को लाइट एंड साउंड का प्रोग्राम होता है, जिसमें मेवाड़ के कुछ इंसिडेंट्स के बारे में बताया जाता है। इस महल के त्रिपोलिया गेट के पास बाहर की ओर यहाँ लाइट एंड साउंड प्रोग्राम की टिकट आप ले सकते हैं, जिसमें बड़ों के लिए टिकट वन सेवेंटी सेवन रुपीज है और बच्चों के लिए एटी नाइन की है। ये शो डेली शाम को सात बजे शुरू हो जाता है। फ्रेंड्स, कुंभा महल के अंदर इस परिसर में गड़िया लोहार जाति के लोग खेती में काम आने वाले और युद्ध के लिए शस्त्र बनाया करते थे। फिफ्टीन सिक्सटी एट में जब Akbar का हमला इस किले पर हुआ था, तब इन लोहार जाति के लोगों को यहाँ से निकलना पड़ा था। तब इन्होंने पांच प्रण लिए थे कि जब तक किले को वापस मुगलों से प्राप्त नहीं किया जाएगा, तब तक वो घर बनाकर नहीं रहेंगे, कभी पलंग पर नहीं सोएंगे, कभी दीपक नहीं जलाएंगे, पीने का पानी निकालने के लिए खींचने वाली रस्सी नहीं रखेंगे और इस फोर्ट में नहीं आएंगे। फिर 1955 में प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने आजादी के समय संयुक्त Rajasthan के प्रधानमंत्री रहे माणिक्यलाल वर्मा जी की उपस्थिति में पांच हजार से भी ज्यादा लोहार संप्रदाय के लोगों को किले में प्रवेश करवाकर उन्हें उनके प्रण से मुक्त किया था। फ्रेंड्स, ये जैन टेम्पल टेंथ सेंचुरी में बना था। Maharana Pratap को हल्दी घाटी युद्ध में धन की सहायता देने वाले भामाशाह नाम तो आपने सुना ही होगा। ये टेम्पल उन्होंने ही बनवाया था। भामाशाह एक जैन व्यक्ति थे। इस प्रांगण के अंदर सत्ताईस टेम्पल होने के कारण इसे सतबीस जैन टेम्पल बोलते हैं। फ्रेंड्स, ये है किले का विजय स्तंभ। इसका निर्माण मेवाड़ के महाराणा कुंभा जी ने 1448 में गुजरात और मध्य प्रदेश के मालवा राज्य के महमूद खिलजी से युद्ध में जीत प्राप्त की थी। उसी की याद में 122 फीट का ये विक्ट्री टावर बनवाया था, जिसमें नौ ग्रहों के प्रतीक नौ तरह के स्टोन का यूज किया गया है। इसे बनाने में करीब 10 सालों का टाइम लगा और इसे उस जमाने में 90 लाख की लागत से बनवाया गया था। इसकी कुल नौ मंजिलें हैं और एक सौ सत्तावन सीढ़ियां हैं। पहले इसके ऊपर तक जाना अलाउ था, लेकिन कोरोना काल के बाद गवर्नमेंट ने इसको बंद कर दिया। और Rajasthan पुलिस के बैच पर भी आपको विजय स्तंभ छपा दिख जाएगा। अगर आप गौर से देखें तो भगवान शिव के डमरू के शेप में ये बनाया गया है, बीच में पतला और ऊपर और नीचे से चौड़ा है। इसकी खास बात यह है कि इसमें किसी भी तरह का कोई चूना सीमेंट आदि प्रयोग नहीं किया गया, सिर्फ इंटरलॉकिंग स्टोन तकनीक से इसको बनाया गया है और हिंदू देवी देवता तथा राजपूत कल्चर की आर्ट को इस स्तंभ पे बनाया गया है। फ्रेंड्स, आपने बॉलीवुड फिल्म पद्मावत को तो देखा ही होगा। उस फिल्म के अंत में जब महारानी पद्मावती ने आग में कूदकर जान दी थी, वह दृश्य रियलिटी में यही हुआ था। यह है चित्तौड़ किले में स्थित जौहर कुंड। जौहर कुंड के बारे में आपको एक जानकारी दे दूं कि जौहर का मतलब होता है अपनी सुरक्षा से आग के अंदर कूदकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर देना। इसी जौहर स्थल पर तीन अलग अलग समय में मेवाड़ की रानियों ने जौहर किया था। पहला जौहर तेरह सौ तीन ईस्वी में Alauddin Khilji के आक्रमण के दौरान रावल रतन सिंह जी की पत्नी रानी पद्मिनी ने सोलह हजार रानियों के साथ किया था। दूसरा जौहर Maharana Pratap जी के दादा महाराणा सांगा जी की महारानी कर्णावती के नेतृत्व में हुआ था। और तीसरा जौहर 1568 में मेवाड़ के स्वामी भक्त सामंत फत्ता जी की पत्नी फूल कंवर मेड़ता जी की अगुवाई में हजारों महिलाओं के साथ हुआ था। जौहर करने का तरीका यह होता था कि सभी महिलाएं इस कुंड के बाउंड्री पर एक साथ खड़ी हो जाती थी और फिर इस कुंड में घी, तेल, लकड़ी और रुई को इकट्ठा करके उसमें आग लगा दी जाती थी। फिर सबसे पहले अगुवाई करने वाली महिला रानी कूदती थी, उसके बाद बाकी महिलाएं। फ्रेंड्स, आज हमें एक पिन भी चुभ जाए तो बहुत दर्द होता है, लेकिन उस समय अपनी आन बान और शान के लिए कैसे अपने जीवन को कुर्बान कर दिया जाता था। मैं नमन करता हूँ सभी वीरांगनाओं को। 1968 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे विभाग ने यहाँ पे खुदाई की थी तो उन्हें लाख की चूड़ियाँ और हड्डियाँ मिली थी। ये कुंड 60 फीट गहरा था। बाद में गवर्नमेंट ने इसको भर के बंद कर दिया था, क्योंकि जब बरसात के समय यहाँ इस कुंड में पानी भर जाता था तो जो पास में आप विजय स्तंभ देख रहे हैं, इसकी नींव को इस पानी के भराव के कारण कमजोर पड़ने से बचाने के लिए गवर्नमेंट ने यहाँ मिट्टी का भराव डाला था। फ्रेंड्स, यहाँ हर साल एक जौहर मेला का आयोजन किया जाता है। उस समय मेवाड़ राजघराने के सभी राजपूत तथा मेवाड़ डायनेस्टी के समस्त राजपूत यहाँ पर इन जौहर करने वाली सभी वीरांगनाओं को श्रद्धांजलि देने आते हैं। और ये जो कुंड आप देख रहे हैं, इस कुंड में हवन और यज्ञ किया जाता है उनकी आत्मा की शांति के लिए। फाल्गुन के महीने में दशा माता को पूज के ग्यारस के दिन रानी पद्मिनी ने जौहर किया था, तो इसी दिन हवन पूजन करके उन सभी जौहर करने वाली क्षत्राणियों की आत्मा की शांति के लिए यह यज्ञ किया जाता है। ये जौहर स्थल का पूर्वी दरवाजा है फ्रेंड्स, यहाँ से जौहर करने के लिए एंट्री की जाती थी। और ये दूसरा जौहर द्वार है जहाँ पे अंदर आकर फिफ्टीन सेंचुरी में Akbar के आक्रमण के दौरान सात हजार महिलाओं ने जौहर किया था। फ्रेंड्स, पहले सती प्रथा हुआ करती थी, उसके अंतर्गत नॉर्मली यदि कोई राजा मर जाता था तो उसकी पत्नी उसकी चिता के साथ अग्नि में विलीन हो जाती थी, यानी अपने आप को चिता के साथ जलवा देती थी। और ये वही जगह है जहाँ पे महिलाएं सती हुआ करती थी। जब Alauddin Khilji को जौहर के बाद एक भी स्त्री नहीं मिली तो गुस्से में पागल होकर उसने यहाँ बहुत नुकसान किया और अपने बेटे खिज्र खान को यहाँ पे नियुक्त कर दिया, जो 10 सालों तक यहाँ पर रहा और उस जमाने में उसने इस किले का नाम खिजराबाद भी रख दिया। समिधेश्वर महादेव मंदिर, ये मंदिर 1000 साल पुराना है और इसमें ब्रह्मा विष्णु महेश जी की मूर्ति स्थापित है और ये शिव भगवान को समर्पित है। इसके अंदर भगवान शिव की 9 फीट की मूर्ति है। इलेवेंथ सेंचुरी में इसको Alauddin Khilji ने तोड़ा था, उसके बाद महाराणा मोकल हुए थे, उन्होंने इसका जीर्णोद्धार करवाया था। फिर मुगलों के आक्रमण के बाद राजा भोज ने इसका निर्माण कराया था। समिधेश्वर मंदिर के बाहर ये मूर्तियां अश्वमेध यज्ञ को दर्शाती हैं, जिसमें लव कुश के साथ अश्व और उनकी सेना दिखाई दे रही है।
फ्रेंड्स, ये कुंड गोमुख तालाब के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर गाय के समान मुख की एक प्रतिमा है, जिसके अंदर से पानी आता है, जो इंटरनली कहाँ से आता है वो आज तक पता नहीं चला। मेवाड़ की जितनी भी रानियां होती थी वो अंडरग्राउंड सुरंग वाले रास्ते से इस जगह पर नहाने आती थी। यहाँ पर नहाकर शिवजी को जल चढ़ाकर और पद्मावती जी के मंदिर के दर्शन करके सभी रानियां अपने महल की तरफ वापस चली जाती थी। फ्रेंड्स, इस तालाब के पानी को काफी पवित्र माना जाता है। मेवाड़ के अंदर इसे गोमुख गंगा के नाम से भी जाना जाता है और ये भी कहा जाता है कि द्वापर युग में नरवेनाथ नाम के एक ऋषि थे, वो भी अपनी तपस्या यहीं बैठकर किया करते थे। इस कुंड के लिए एक कहावत है कि गोमुख पड़े झरना झरे नरवेनाथ की ठोर, करोड़ों लोग तपस्या करे तब पावे गढ़ चित्तौड़। इस कुंड में सर्दियों में पानी गर्म रहता है और गर्मियों में पानी ठंडा रहता है। इसमें एक डूबा हुआ शिवलिंग है फ्रेंड्स, जहां उसके आगे रानी स्नान किया करती थी और ये जलधारा एक हजार सालों से चल रही है, जो अभी तक कभी बंद नहीं हुई। गोमुख के पास में बने इस मंदिर में ये मूर्ति महारानी पद्मिनी की काल्पनिक मूर्ति बताई जाती है, जिसमें कई व्याख्याताओं के हिसाब से इस काल्पनिक मूर्ति में महारानी पद्मिनी कांच को हाथ में लेकर अपने चेहरे को देख रही है और सोच रही है कि हे भगवान, आपने मुझे ऐसा सौंदर्य क्यों दिया जिसके कारण इतना बड़ा युद्ध हुआ और कई महिलाओं ने जौहर किया। फ्रेंड्स, काली माता टेम्पल ये पहले एक सूर्य मंदिर था। पूरे भारत में जितने भी सूर्य मंदिर थे उनमें से ये भी एक फेमस मंदिर था। 26 जनवरी 1313 में अष्टमी के दिन यहाँ पर महाराणा अमीर सिंह जी के द्वारा काली माता जी की मूर्ति स्थापित की गई थी। कहा जाता है कि काली माता जी के दर्शन के बाद अगर भैरव जी के दर्शन ना किया जाए तो वह दर्शन अधूरा माना जाता है। फ्रेंड्स, ये है पद्मिनी महल। ये पद्मिनी महल पानी के बाहर बना एक जल महल है जो अतिथियों के लिए बनाया गया था। यहाँ पर कोई भी अतिथि आते थे तो उनका सेवा सत्कार किया जाता था। बोट के माध्यम से इसके अंदर जाया जाता था। फ्रेंड्स, एक मान्यता थी कि Alauddin Khilji जब इस किले के बाहर घात लगाकर बैठा था तो वो छह से आठ महीनों तक किले में नहीं घुस पाया। फिर मेवाड़ से निष्कासित एक राघव चेतन जादूगर ने उसे बताया कि यहाँ के शासकों की सारी शक्ति सूर्य मंदिर के कुंड में है। तो बड़ी चालाकी से Alauddin Khilji ने रावल रतन सिंह जी से रिक्वेस्ट की कि हम अब वापस लौट रहे हैं, आप अपना किला मुझे दिखा दीजिए, मैं आपसे मिलके और किला देखकर खाना खा पी के वापस चला जाऊंगा। तो रावल रतन सिंह जी ने उसकी बात मान ली और उसको खातिरदारी के लिए बुला लिया। Alauddin Khilji के साथ जो सैनिक आए थे, कहा जाता है कि वो अपने साथ गोमांस लेकर आए थे और बड़ी चालाकी से उन्होंने वो गोमांस को सूर्यकुंड में डाल दिया और उसे अपवित्र कर दिया, जिससे सूर्य की शक्ति मेवाड़ राज्य के प्रति कम हो गई। उसके बाद छलपूर्वक वह रावल रतन सिंह जी को बंदी बनाकर ले गए और Alauddin Khilji को रानी पद्मावती को दिखाए जाने के बारे में अलग अलग धारणाएं हैं, जिसमें मलिक मोहम्मद जायसी की बुक पद्मावत में खिलजी द्वारा रानी पद्मावती को देखे जाने की बात बिल्कुल झूठी है, क्योंकि लोकल गाइड द्वारा मेवाड़ के इतिहास के बारे में कहा जाता है कि बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में Alauddin Khilji से गुजरात की ओर जाते समय रावल रतन सिंह जी के पिता रावल समर सिंह जी ने रोड टैक्स वसूल लिया था। अब क्योंकि खिलजी अपने आप को हिंदुस्तान का बादशाह मानता था तो उसके दरबार के मंत्रियों ने उसका काफी मजाक बनाया, जिसे वो बर्दाश्त नहीं कर सका। इसलिए साम्राज्य विस्तार और उस वसूली का बदला लेने तथा अपनी इज्जत बचाने के लिए उसने Chittorgarh पर हमला किया। और जिस तरह से पद्मावती को दिखाए जाने की बात लिखी गई है, वो उस समय के राजपूत कल्चर में राजकुमारों की भेंट राजकुमारियों से इस तरह से करवाई जाती थी, जिसे आधार बनाकर मनगढ़ंत बातें लिखी गई। फ्रेंड्स, Chittorgarh Fort में सिचुएटेड यही वो पद्मिनी महल है जहां गर्मियों के चार महीनों में रानी पद्मिनी रहा करती थी। यहाँ उनके घोड़े और पालकियां रखी जाती थी। इन रूम्स को सोलह श्रृंगार कक्ष कहा जाता था और पानी के तालाब में बने इस स्ट्रक्चर को जल महल कहते हैं, जहां रानी पद्मावती गर्मियों में रहने आती थी।
फ्रेंड्स, Chittorgarh Fort का आठवीं शताब्दी में बना ये लक्ष्मी जी का मंदिर है, जो बहुत प्राचीन है। सूरजपोल द्वार से ठीक पहले ये लक्ष्मी जी का मंदिर है। ये भी मुगल हमलों के कारण क्षतिग्रस्त हो गया था। ये मंदिर शायद ही आपको किसी वीडियो में देखने को मिला हो, तो दर्शन कीजिए माँ लक्ष्मी जी के, जिनके सामने ये जो मंदिर आप देख रहे हैं ये गणेश जी का मंदिर है। फ्रेंड्स, ये है किले का सूरजपोल गेट। ये किले का मुख्य द्वार हुआ करता था, जो पूर्व दिशा की ओर है, और हमने जहाँ से एंट्री की थी वो इस किले का पिछला हिस्सा था, जहाँ पर अभी पूरी सिटी बसी हुई है। इस गेट को महाराणा कुंभा जी ने बनवाया था। तेरह सौ तीन ईस्वी में Alauddin Khilji ने इसी गेट से एंट्री ली थी। और सामने जो आप ये पूरा मैदान देख रहे हैं, इन पहाड़ियों के पीछे ही उसने अपना कैंप लगाया था, लेकिन छह से आठ महीने तक वो कुछ नहीं कर पाया। इन दीवारों और गेट की हाइट थर्टीन सेंचुरी में थोड़ी कम थी। तब राणा कुंभा जी ने इन्हें बड़ा और मजबूत बनवाया। किले के चारों तरफ बाउंड्री वॉल खड़ी करवाई और इन दीवारों में आप ये जो छेद देख रहे हैं, इन सब छेदों के अंदर एक सैनिक हमेशा हथियार के साथ तैनात रहते थे। सूरजपोल का ओरिजिनल गेट फिलहाल फतेहपुर सीकरी के बुलंद दरवाजे पे लगा हुआ है, जो Akbar यहाँ से लूट कर ले गया था। सामने अरावली की पहाड़ियां और ये मैदान वही जगह है जहाँ खिलजी, Akbar और गुजरात के Bahadur Shah की सेना से मेवाड़ की राजपूत सेना का भीषण युद्ध हुआ था। और सूरजपोल के इसी रास्ते से नीचे सेवंथ गेट पर Alauddin Khilji ने धोखे से रावल रतन सिंह जी को बंदी बना लिया था। फ्रेंड्स, ये है Chittorgarh किले का नीलकंठ महादेव। एक मान्यता है कि इसे द्वापर युग में जब पांचों पांडव अपनी माता कुंती के साथ जब अज्ञातवास काट रहे थे, तब वो यहाँ पर आए थे और पांडवों में से भीम ने यहाँ पर ये शिवलिंग की स्थापना की थी। उसके बाद आने वाले महाराणा, उन्होंने इसका जीर्णोद्धार करवाया इस मंदिर का और इसको भव्य बनवाया। फ्रेंड्स, ये है कीर्ति स्तंभ। 75 फीट इसकी हाइट है और इसके अंदर सात मंजिलें बनी हुई है। इसमें भी ऊपर जाना मना है। विजय स्तंभ और कीर्ति स्तंभ दोनों वॉच टावर का काम भी करते थे। इसके ऊपर चढ़कर निगरानी भी रखी जाती थी। जैन समुदाय के लोग इसे मान स्तंभ भी बोलते हैं। इस कीर्ति स्तंभ पे एक हजार आठ तीर्थंकरों के स्टैचू बनाए गए हैं और ये जैन कीर्ति स्तंभ जैन लोगों ने ट्वेल्थ सेंचुरी में बनवाया था। फ्रेंड्स, जैन समुदाय के लोग राजा महाराजाओं के समय में उनकी बैटल्स में भी बहुत हेल्प करते थे और उनका फाइनेंशियल अकाउंट भी संभालते थे। इन्हीं जैनियों में एक जीजा नाम के व्यक्ति थे जिन्होंने अपने जीवन काल में चौबीस तीर्थों की यात्रा कंप्लीट की थी चौबीस लोगों के साथ पैदल, और दस साल के बाद वो सभी जीवित लौटे थे। तो इसी खुशी में जैन लोगों ने मिलकर ये कीर्ति स्तंभ बनवाया था, जो भगवान महावीर जी को समर्पित है। अस्सी गांवों वाले मेवाड़ डायनेस्टी के वीर पराक्रमी योद्धा और परम प्रतापी शासक महाराणा सांगा जी के चार बेटों में से एक राणा रतन सिंह जी द्वितीय, जिनका शासनकाल 1528 से 1531 तक रहा, वो Chittorgarh Fort में इसी महल में रहते थे, जो रतन महल के नाम से जाना जाता है। इसी महल में राणा रतन सिंह जी के नाम से भगवान शिव जी को समर्पित रत्नेश्वर टेम्पल और रत्नेश्वर कुंड भी है। ये महल Chittorgarh Fort की पहाड़ी के ईस्ट साइड में सबसे ऊपरी एरिया में आयताकार शेप में बना है, जिसमें रियासत काल में काफी उत्सवों का आयोजन किया जाता था। गर्मियों के सीजन में गर्मी से राहत पाने के लिए इस तरह से तालाब के पास महल को बनवाया जाता था। और फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कई लोग इसे गलती से थर्टीन सेंचुरी के शासक रावल रतन सिंह जी के महल बताते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है।
फ्रेंड्स, मान्यता है कि पांडव जब अज्ञातवास में घूम रहे थे तब वह इस पर्वत पर आए थे। उस समय माता कुंती जी को जब प्यास लगी तो पांडवों को यहाँ कहीं पानी नहीं मिला, तो पांचों पांडवों में से भीम ने अपने उल्टे पैर से यहाँ प्रहार किया था और इस धरती पर पानी की जलधारा प्रकट होने लग गई और एक छोटा सा कुंड बन गया। फिर आगे कालांतर में इसे खुदवा कर थोड़ा और बड़ा करके बना दिया गया, तो आज इसका नाम भीमलत कुंड रखवा दिया गया और खोदने पर जो यहाँ से पत्थर प्राप्त हुए उसे किले की बाउंड्री वॉल में यूज किया गया। फ्रेंड्स, मेरे पीछे आप ये जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं टूटा हुआ, ये कहते हैं मौर्य वंश के राजा हुए थे चित्रांगद, उनके समय का शिव मंदिर है ये। कहा जाता है कि उनके नाम से ही चित्रकूट पड़ा और Chittorgarh भी पड़ा, तो ये उनका सबूत यहाँ पर इकलौता बचा हुआ है। तकरीबन 225 साल तक मौर्य वंश का शासन इस जगह पर रहा। उसके बाद बप्पा रावल जी यहाँ आए और मेवाड़ वंश की नींव रखी। उसके बाद Alauddin Khilji के हमले के कारण इसे काफी क्षति पहुंची थी, जिसके बाद 1394 में महाराणा रायमल उन्होंने इसका रिकंस्ट्रक्शन करवाया। इस मंदिर में एक शिवलिंग है और उसके पीछे महादेव की एक विशाल मूर्ति है जो देखने में समितेश्वर मंदिर की मूर्ति की तरह लगती है, इसीलिए इस प्रतिमा को अद्भुत जी का मंदिर कहा जाता है। फ्रेंड्स, ये Chittorgarh Fort का फतेह प्रकाश पैलेस, जिसे महाराणा फतेह सिंह जी ने 1884 में मेवाड़ की गद्दी पर बैठने के बाद बनवाया था। मेवाड़ के तीन अलग अलग किले, जिसमें Chittorgarh, कुंभलगढ़ और उदयपुर के सिटी पैलेस में भी फतेह प्रकाश के नाम से पैलेस बने हुए हैं, जो महाराणा फतेह सिंह जी ने ही बनवाए थे। और ये पैलेस उनके रेजिडेंशियल पैलेस थे, जिन्हें 1968 में होटल और म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया गया था। अब इनमें मेवाड़ की कलाकारी, पेंटिंग्स, हथियार और रॉयल लाइफ से जुड़ी हुई चीजें देखने के लिए रखी गई हैं। इसका टिकट फोर्ट के टिकट से अलग आपको लेना पड़ेगा, जो कि बाईस रुपए पर पर्सन है और स्टूडेंट्स के लिए ये बारह रुपए है। इसके अंदर कैमरा ले जाना अलाउ नहीं था, इसलिए मैं आपको बाहर से ही इसका वीडियो दिखा रहा हूँ। आप जब भी आए तो इसके अंदर जाकर जरूर देखिएगा।
पानी पीनो तो आगे भाई बैरा प्याऊ लगे मिले।
पंडित जी नाम क्या आपका?
मेरा नाम पंडित राजकमल नागर है।
नागर साहब, ये कब से बना रहे हो छाछ?
हाँ जी। ये मैं ग्यारह साल से।
ये चित्तौड़ में दे रहे हो सेवा यहाँ पे किले में?
हाँ जी।
भाई साहब ये छाछ पी मैंने इतना मजा आया रात पी के आपकी आत्मा मतलब यहाँ से गरम गरम आप एकदम ऐसे गरम भभक के आओगे चित्तौड़ा किला देख के यहाँ आके मन आत्मा शांत हो जाएगी आपकी।
कहाँ कहाँ से बता रहे हैं आप?
<laughs> पंडित जी की छाछ और रात पी के।
फ्रेंड्स, ऐसा कहा जाता है कि इस फोर्ट में पहले 84 छोटे बड़े पानी के जलाशय थे, जो एक अनुमान के अनुसार चार साल तक यहाँ रहने वाले लोगों के पानी की जरूरत को पूरा कर सकते थे। लेकिन अब ये तालाब घटकर सिर्फ 15 से 20 रह गए हैं। पहले इस फोर्ट में करीब 60 से सत्तर थाउजेंड लोगों की आबादी रहा करती थी, जिनमें से कुछ के वंशज आज भी इस फोर्ट के अंदर रहते हैं और कुछ यहाँ पर लोकल गाइड हैं। यहाँ पर आप हैंडीक्राफ्ट्स की शॉप्स भी मिल जाएंगी, जहाँ पर जाकर आप ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट्स आइटम खरीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं और आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और इसी तरह की हिस्टोरिकल और मिस्टीरियस फैक्ट से भरी फ्यूचर में आने वाली मेरी वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जल्दी ही मिलेंगे नई जानकारी के साथ। और अंत में देश के सभी युवाओं से मेरा विनम्र निवेदन है कि नशों से हमेशा दूर रहें और अपने माता-पिता को गौरवान्वित महसूस कराएं। आपका दिन शुभ हो। जय भारत।